नमस्कार आप सभी को। SBT में सास बहू के तड़का में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बहुत ही स्वादिष्ट और एकदम न्यू रेसिपी बता रहे हैं। वो है लौकी से बनी हुई स्वादिष्ट रबड़ी। बिल्कुल रबड़ी से भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। एक बार आप ज़रूर बना के खाइए। आपने लौकी की खीर तो खाई होगी, परंतु लौकी से रबड़ी बनाकर खाइए कि कितना टेस्टी लगता है। तो मेरे पास एक छोटा सा लौकी था, करीब एक पाव के करीब, उसको मैं कद्दूकस कर ली हूँ, अच्छे से धो ली, धोने के बाद कद्दूकस कर ली। ये मखाना है, थोड़ी सी पचास ग्राम के करीब। इसको एक चम्मच घी में अच्छे से फ्राई कर ली हूँ और ये काजू और बादाम है, उसी के साथ इनको भी फ्राई कर ली हूँ मैं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और एक बार अवश्य बनाकर खाइए लौकी की रबड़ी। तो अंत तक ज़रूर देखिए जिससे आपको पता चलेगा। तो एक बार मैं आपको बता रही हूँ, इस तरह से आपको डालना है। थोड़ा सा मखाना घी के साथ तल लें, फिर डालना है काजू बादाम को। अब ये मिक्सी के जार में ठंडी होने के बाद इनको अच्छे से पीस देना। देखिए ये पीस कर तैयार है। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। ये देखिए दो चम्मच घी है, ये घी है, घर का ताज़ा घी है। आप जो घी खाते हैं उसका यूज़ कीजिए। अब ये लौकी है, लौकी का पानी को मैं निचोड़ के अलग से रख दी हूँ और लौकी को इतना भूनना है कि वो कढ़ाई छोड़ दे और उसका पानी को भून जाए, उसी में डाल देना तो उसमें से और पक जाएगा, बहुत अच्छे से पक जाता है और इसको चलाते रहना है। लौकी को मध्यम आंच में भूनना है। देखिए, आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं एक पूरी लौकी का तो उसी हिसाब से बनाइएगा। इसमें मैं तीन पाव के करीब दूध डालूँगी। एक पाव लौकी में तीन पाव दूध। ये ड्राई फ्रूट्स है। देखिए पीसने के लिए मैं आपको पहले ही दिखाई इस तरह से मिक्सी में मैं पीस ली हूँ अच्छे से बारीक। अभी देखिए लौकी कितने अच्छे से ये भून गया है और भून कर कितना कम हो गया है। बिल्कुल ऐसे ही लौकी को चम्मच चलाते रहना है, बहुत कम हो जाता है, अपने पानी को एकदम सोख लेता है और कढ़ाई छोड़ते तक ही इसको तलना है, भूनना है। अब देखिए पक गया है, ये गरम दूध है। मैं अच्छे से दूध को गाढ़ा होने तक पका ली थी। अब कढ़ाई में इस तरह से उसको चलाते रहना है। जिस तरह हम दूध की रबड़ी बनाते हैं तो कंटिन्यू चलाते हैं, चम्मच बिल्कुल उसी ही तरह चलाते रहना है, जिससे लौकी की रबड़ी एकदम गाढ़ी बनेगी और बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। अगर आप एकादशी का व्रत करते हैं, कोई भी व्रत करते हैं तो उसमें खाइए, नहीं तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। रबड़ी बनने के बाद फ्रिज में रख दीजिएगा, ये आइसक्रीम जैसे स्वादिष्ट लगेगी। देखिए इस तरह से चम्मच चलाते रहना है और एकदम मीडियम आंच में ही बनाना है। थोड़ा समय लगेगा, आधा घंटा, परंतु रबड़ी बहुत ही स्वादिष्ट तैयार होगी। ये आधा कटोरी के करीब शक्कर है। आप शक्कर जितना मीठा खाते हैं उसी हिसाब से बना लीजिएगा, परंतु रबड़ी में ज़्यादा शक्कर नहीं डालना चाहिए, कम ही डालिए जिससे रबड़ी का स्वाद दूध के साथ बना रहे। दूध को अच्छा गाढ़ा होने के तक पकाना है लौकी और दूध को, और चम्मच चलाते रहिए जिस तरह हम रबड़ी में चलाते हैं दूध की रबड़ी बनाने को। हमारे शॉर्ट वीडियो को जाकर देखिए, लॉन्ग वीडियो को देखिए, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। ये बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी रबड़ी है, आप एक बार बनाकर ज़रूर खाइए। तो इस तरह से पकने देना है पंद्रह बीस मिनट, आधा घंटा के अंदर में ये रबड़ी तैयार हो जाती है। मध्यम आंच में बिल्कुल चम्मच चलाते रहिए जब तक अच्छे से ना पक जाए। अच्छे से पकने में ही शक्कर डालना है, जो मैं आपको दिखाई हूँ। अब पक चुका है। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स जो दिखाई थी, इसमें बादाम है और मखाना है, साथ में काजू भी है। सबको अच्छे से पकने दीजिए। एकदम गाढ़ा होने पर ही इसको उतारना है हमें। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। ये बहुत हेल्दी रेसिपी है। अगर व्रत में है, नवरात्रि में अगर अभी करेंगे आप, ठंडी में, नवरात्रि में, तो इसे ज़रूर बना के खाइएगा। ये देखिए, ये दो इलायची है, पीस के डालना है और एक साबुत भी डाल दीजिए, इसका खुशबू बहुत ही अच्छा लगता है।
लौकी का रबड़ी ज़रूर बना के खाइए। लौकी वैसे भी पौष्टिक होता है और दूध के साथ बना के खाएँगे तो इसका स्वाद भी बढ़ेगा। आप गर्मी में इसको फ्रिज में रख के खाइए, देखना इसका स्वाद कितना अच्छा रहेगा। अब ये रबड़ी तैयार है। कढ़ाई से अब मैं इसको प्लेट में रख देती हूँ। एकदम गाढ़ी रबड़ी है, ठंडी होने के बाद ये और भी गाढ़ी हो जाएगी। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, बिल्कुल रबड़ी की ही तरह दिख रहा है। मार्केट में जो हम रबड़ी खाते हैं उससे ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो एक बार ज़रूर बनाइए। बिना ड्राई फ्रूट्स का भी बना सकते हैं। सिर्फ मखाना है तो भी आप डालिए और नहीं है तो भी इस तरह से लास्ट में बनने के बाद बादाम और काजू पिस्ता से आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। बिना काजू बादाम के भी आप इसको बना सकते हैं। मखाना है तो सिर्फ मखाना से, नहीं है तो लौकी और दूध का भी गाढ़ा होने तक पकाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अगर ड्राई फ्रूट्स डालते हैं तो और भी टेस्टी बनता है। देखिए कितना अच्छा तैयार है। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट तक देखते हैं तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए कितने अच्छा दिख रहा है, एकदम गाढ़ा बना हुआ है। तो आप ऐसे ही लौकी का हलवा बना के देखिए, दिखाती हूँ मैं आपको। देखिए कितना गाढ़ा है, बिल्कुल जैसे आप किसी बड़े होटल से आप लेकर खाते हैं उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। एक बार बना के ज़रूर खाइए। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। पहली बार आए, थैंक यू सो मच आप सभी का।